नमस्कार दोस्तों, Gurukul Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए विज्ञान की टॉप फोर्टी क्वेश्चंस लेके आए हैं, जो फ्रेंड्स बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। अगर आप लोग किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चंस हैं बहुत ही फायदेमंद रहने वाले हैं, बहुत ही यूजफुल रहने वाले हैं। जिस एग्जाम में Science आती है, railway group D, NTPC, SSC, CGL, CPO, MTS, CHSL, state police, clerk, पटवारी, ग्राम सचिव, डीआरडीओ, एमटीएस, दिल्ली पुलिस, या फिर आप लोग तैयारी करें CTET, UPTET, RTET, MPTET, कोई भी एग्जाम हो जहाँ पे विज्ञान एग्जाम में आती है, चाहे फोर्स का एग्जाम हो, सभी एग्जाम्स के लिए ये वीडियो बहुत ही फायदेमंद रहने वाले। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जोड़ दे ताकि जो भी आपके डाउट है साथ में ही क्लियर होते चले जाएं। जी फ्रेंड्स अंत में हमें बताएं कितने क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट करो, कितने क्वेश्चन आपने सही किए। अगर कोई डाउट रहता है शेयर कीजिएगा, सभी के फ्रेंड्स अगले वीडियो में क्लियर किए जाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें। और याद रखना एक क्वेश्चन का जवाब देने के लिए आपको पाँच सेकंड का वक्त मिलेगा, उसके बाद हम आपको आंसर बता देंगे। और आपसे फिर से एक रिक्वेस्ट है, प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जोड़ देना। फायदे हैं, एक तो आपके डाउट क्लियर होंगे, दूसरा फायदा ये है कि जो भी आपके जो कमेंट है उन्हें को ही देख के हम अगला टेस्ट तैयार करते हैं आपकी तैयारी को चेक करके। ठीक है, तो चलिएगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, आहार नाल में स्टार्च के पाचन में अंतिम उत्पाद क्या है? जी फ्रेंड्स बताएंगे जल्दी से कि आहार नाल में स्टार्च के पाचन में अंतिम उत्पाद क्या है? क्या है? माल्टोज है, तो सी हो जाएगा राइट आंसर माल्टोज। याद रखना आप लोग, आहार नाल में स्टार्च के पाचन में अंतिम उत्पाद क्या है? माल्टोज है, सी हो जाएगा राइट आंसर माल्टोज। देखिए नेक्स्ट, पित्त निम्न में से किसके द्वारा पैदा किया जाता है? बताएंगे जल्दी से कि पित्त निम्न में से किसके द्वारा पैदा किया जाता है, बताएंगे जल्दी से सभी लोग फटाफट। पित्त निम्न में से किसके द्वारा पैदा किया जाता है? बिल्कुल यकृत के द्वारा पैदा किया जाता है। और जमा होता है पित्त कहां पर? पित्ताशय में जमा होता है। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, पित्त जमा होता है, पित्त जमा होता है अभी आपको बताया है, बताएंगे जल्दी से। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे जल्दी से। पित्त जमा होता है किसमें? पित्ताशय में। ये रहेगा आज राइट आंसर, याद रखना आप लोग अच्छे से। पित्त जमा होता है कहां पर? पित्ताशय में जमा होता है पित्त, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, रक्त का शुद्धिकरण कहां होता है? बताएंगे जल्दी से कि रक्त का शुद्धिकरण कहां होता है। रक्त का शुद्धिकरण कहां होता है? किडनी में होता है। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर किडनी, याद रखना आप लोग। रक्त का शुद्धिकरण कहां होता है? किडनी में होता है, सी हो जाएगा राइट आंसर किडनी, याद रखेंगे आप लोग। देखिए आगे चलेगा कि रक्त में लाल रंग निम्न में से किसके कारण होता है? बताएंगे जल्दी से, रक्त में लाल रंग निम्न में से किसके कारण होता है? किसके कारण होता है? हीमोग्लोबिन के कारण होता है, तो बी हो जाएगा राइट आंसर हीमोग्लोबिन। याद रखना आप लोग के रक्त में लाल रंग निम्न में से किसके कारण होता है? हीमोग्लोबिन के कारण होता है, बी हो जाएगा राइट आंसर हीमोग्लोबिन। देखिए नेक्स्ट, सफेद रक्त कण का मुख्य कार्य क्या है? डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल्स का मुख्य कार्य क्या है जी बताएंगे जल्दी से।
व्हाइट ब्लड सेल्स का मुख्य कार्य है रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करना, तो सी हो जाएगा राइट आंसर। डब्ल्यूबीसी का जीवन काल दो से चार दिन होता है, ये भी आप लोग याद रखेंगे, दो से चार दिन का जीवन काल होता है डब्ल्यूबीसी का, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, रक्त समूह के खोजकर्ता कौन है? बताएंगे आप लोग जल्दी से कि रक्त समूह के खोजकर्ता कौन है। कौन है? लैंडस्टीनर है, तो ए हो जाएगा राइट आंसर लैंडस्टीनर, याद रख लेंगे आप लोग कि रक्त समूह के खोजकर्ता कौन है? लैंडस्टीनर है, ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर लैंडस्टीनर, याद रखेंगे आप लोग। आगे देखिए चलिए, आर एच फैक्टर का पता लगाया किसने? बताएंगे जल्दी से फटाफट। आर एच फैक्टर का पता लगाया किसने लगाया फ्रेंड? जल्दी से बताएंगे जी आप लोग फटाफट, किसने लगाया? किसने लगाया था? लैंडस्टीनर तथा वीनर ने लगाया था जी फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर डी रहेगा राइट आंसर, याद रखेंगे आप लोग अच्छे से कि आर एच फैक्टर का पता लगाया था लैंडस्टीनर और वीनर ने, तो डी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? जी फ्रेंड्स बताएंगे जल्दी से आप लोग कि मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? कौन है? परमस्तिष्क है, सी होगा राइट आंसर परमस्तिष्क, याद रखना आप लोग। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन है? परमस्तिष्क है, सी होगा राइट आंसर परमस्तिष्क, याद रखना आप लोग। देखिए आगे चलिए, मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? मनुष्य के मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? कितनी जोड़ी निकलती हैं? इकतीस जोड़ी जी फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर, इकतीस जोड़ी, याद रखना आप लोग, थर्टी वन पेयर्स याद रखेंगे आप लोग अच्छे से, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, सर्वप्रथम जीवों का वैज्ञानिक वर्गीकरण प्रस्तुत किया किसने? बताएंगे जल्दी से। सर्वप्रथम जीवों का वर्ग वैज्ञानिक वर्गीकरण किसने प्रस्तुत किया? किसने किया? लेनियस ने किया, तो ए होगा राइट आंसर लेनियस। देखिए नेक्स्ट, स्पेसीज शब्द का प्रयोग किसने किया था जी? स्पेसीज शब्द का प्रयोग किसने किया था बताएंगे जल्दी से। मोस्ट वे क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आता है और सभी क्वेश्चन बहुत अच्छे क्वेश्चन है, तो अंत तक जरूर देखिएगा। और फ्रेंड्स कल से हम आप लोगों के लिए टॉपिक वाइज विज्ञान यानी साइंस भी स्टार्ट कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे देखिए स्पेसीज शब्द का प्रयोग किसने किया था? जॉन रे ने किया था, तो बी रहेगा राइट आंसर जॉन रे, याद रखेंगे आप लोग। देखिए नेक्स्ट, कॉकरोच किस समूह का प्रतिनिधित्व करता है जी बताएंगे जी फ्रेंड्स। कॉकरोच तिलचट्टा किस समूह का प्रतिनिधित्व करता है? किस समूह का करता है? आर्थ्रोपोडा का करता है, तो डी होगा राइट आंसर आर्थ्रोपोडा, याद रखेंगे आप लोग, ठीक है ना। कॉकरोच किस समूह का प्रतिनिधित्व करता है? आर्थ्रोपोडा का करता है, डी होगा राइट आंसर आर्थ्रोपोडा, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, सर्वाधिक प्राचीन मोलस्का किसको माना जाता है? सर्वाधिक प्राचीन मोलस्का किसको माना जाता है? किसको फ्रेंड्स? नियोपिलाइना को मानते हैं सर्वाधिक प्राचीन मोलस्का, तो डी हो जाएगा राइट आंसर, याद रखेंगे आप लोग। सर्वाधिक प्राचीन मोलस्का किसको माना जाता है? नियोपिलाइना को माना जाता है, डी हो जाएगा राइट आंसर नियोपिलाइना, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, सर्वाधिक समय तक जीवित रहने वाला प्राणी कौन है? सर्वाधिक समय तक जीवित रहने वाला प्राणी कौन है? बिल्कुल फ्रेंड्स कौन है? कछुआ है, तो भी हो जाएगा राइट आंसर कछुआ, याद रखेंगे आप लोग। सर्वाधिक समय तक जीवित रहने वाला प्राणी कौन है? कछुआ, तो भी होगा राइट आंसर कछुआ, याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, सर्वाधिक छोटा स्तनधारी कौन है? सर्वाधिक छोटा स्तनधारी कौन है बताएंगे जल्दी से, कौन है? छछूंदर है, तो सी रहेगा राइट आंसर छछूंदर, याद रखेंगे आप लोग। सबसे छोटा स्तनधारी है छछूंदर, सी होगा राइट आंसर। देखिएगा नेक्स्ट, विषाणु को किसने सबसे पहले यह बतलाया कि यह सजीव नहीं है? जी फ्रेंड्स बताएंगे आप लोग जल्दी से, विषाणु को किसने सबसे पहले यह बतलाया कि यह सजीव नहीं है? किसने बतलाया? स्टेनली ने बतलाया। जी फ्रेंड्स सी रहेगा राइट आंसर स्टेनली, याद रखेंगे आप लोग। विषाणु को किसने सबसे पहले यह बतलाया कि यह सजीव नहीं है? स्टेनली ने बतलाया, सी होगा राइट आंसर स्टेनली। देखिए नेक्स्ट, कोशिकीय संरचना वाला सबसे छोटा जीव कौन सा है? कोशिकीय संरचना वाला सबसे छोटा जीव कौन सा है बताएंगे आप लोग, कौन सा है? जीवाणु है, तो भी रहेगा राइट आंसर जीवाणु, याद रखना आप लोग। कोशिकीय संरचना वाला सबसे छोटा जीव कौन सा है? जीवाणु है। जी फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर जीवाणु, याद रखना। देखिए नेक्स्ट, किस पौधे के तने से साबूदाना बनाया जाता है? किस पौधे के तने से साबूदाना बनाया जाता है? किस पौधे के तने से बनाया जाता है साबूदाना? साइकस के पौधे से बनाया जाता है साबूदाना, बी रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर। ये आप लोग याद रखना, किस पौधे के तने से साबूदाना बनाया जाता है? साइकस के पौधे से बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि बर्फ पर पाए जाने वाले शैवाल क्या कहलाते हैं? बर्फ पर पाए जाने वाले शैवाल क्या कहलाते हैं? क्या कहलाते हैं? क्रिप्टोफाइट्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? क्रिप्टोफाइट्स कहलाते हैं। बी होगा राइट आंसर क्रिप्टोफाइट्स, याद रखना आप लोग, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट, किस प्रकार के शैवालों से आयोडीन प्राप्त होता है? किस प्रकार के शैवालों से आयोडीन प्राप्त होता है? जल्दी से बताएंगे जी आप लोग। जी फ्रेंड्स बिल्कुल, किस प्रकार के शैवालों से आयोडीन प्राप्त होता है? भोरे। किस किस प्रकार के भोरे शैवालों से प्राप्त होता है आयोडीन? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है ना। देखिएगा नेक्स्ट, किस शैवाल में प्रोटीन की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है? जी फ्रेंड्स बताएंगे आप लोग जल्दी से, किस शैवाल में प्रोटीन की मात्रा, प्रोटीन की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है? किसमें पाई जाती है? क्लोरेला में पाई जाती है, तो फ्रेंड्स डी रहेगा राइट आंसर क्लोरेला, याद रखेंगे जी आप लोग अच्छे से। किस शैवाल में प्रोटीन की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है? क्लोरेला में पाई जाती है, डी रहेगा राइट आंसर क्लोरेला। ये आप लोग फ्रेंड्स अच्छे से याद रखेंगे क्लोरेला, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, गोबर पर उगने वाला कवक क्या कहलाता है? गोबर पर उगने वाला कवक क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? क्रोमोफाइल्स कहलाता है। जी फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर क्रोमोफाइल्स, याद रखना आप लोग। गोबर पर उगने वाला कवक क्या कहलाता है? क्रोमोफाइल्स कहलाता है, बी हो जाएगा राइट आंसर क्रोमोफाइल्स, याद रखना आप लोग। देखिएगा नेक्स्ट, कवकों की कोशिका भित्ति किसकी, किस पदार्थ की बनी होती है? कवकों की कोशिका भित्ति किस पदार्थ की बनी होती है जी बताएंगे आप लोग। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास जल्दी से शेयर कर देंगे जी। यहाँ पे दिया कवकों की कोशिका भित्ति किस पदार्थ की बनी होती है, किसकी बनी होती है? काइटिन की बनी होती है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी रहेगा राइट आंसर, काइटिन। याद रखना आप लोग अच्छे से काइटिन, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, कवकों द्वारा उत्पन्न विष क्या कहलाता है? कवकों द्वारा उत्पन्न विष कहलाता है, क्या कहलाता है बताएंगे जल्दी से। बिल्कुल फ्रेंड्स, कवकों द्वारा उत्पन्न विष क्या कहलाता है? अफ्लाटॉक्सिन कहलाता है। सी होगा राइट आंसर, अफ्लाटॉक्सिन, याद रखना। कवकों द्वारा उत्पन्न विष क्या कहलाता है? अफ्लाटॉक्सिन, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, माइटोकॉन्ड्रिया का जीवन काल कितना होता है? बताएंगे जल्दी से, माइटोकॉन्ड्रिया का जीवन काल कितना होता है? बिल्कुल फ्रेंड्स, माइटोकॉन्ड्रिया का जीवन काल होता है फाइव टू टेन डेज, पाँच से दस दिन होता है माइटोकॉन्ड्रिया का जीवन काल। सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, समसूत्री विभाजन किन कोशिकाओं में होता है? समसूत्री विभाजन किन, किन कोशिकाओं में होता है जी बताएंगे जल्दी से। बिल्कुल फ्रेंड्स, समसूत्री विभाजन होता है किन कोशिकाओं में? सिर्फ कायिक कोशिकाओं में होता है, सिर्फ कायिक कोशिकाओं में होता है। सी हो जाएगा राइट आंसर, सिर्फ कायिक कोशिकाओं में, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, अर्धसूत्री विभाजन किस प्रकार की कोशिकाओं में पाया जाता है? बताएंगे जल्दी से कि अर्धसूत्री विभाजन किस प्रकार की कोशिकाओं में पाया जाता है, बताएंगे जल्दी से फटाफट। बिल्कुल फ्रेंड्स, अर्धसूत्री विभाजन पाया जाता है किन कोशिकाओं में? जनन कोशिकाओं में पाया जाता है। तो बी रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर, जनन कोशिकाओं में, याद रखेंगे। देखिए नेक्स्ट, क्रॉसिंग ओवर नामक घटना किस कोशिका विभाजन की एक विशेषता है? क्रॉसिंग ओवर नामक घटना किस कोशिका विभाजन की एक विशेषता है? किसकी है? अर्धसूत्री की है। तो बी रहेगा राइट आंसर, अर्धसूत्री, याद रखेंगे आप लोग। क्रॉसिंग ओवर नामक घटना किस कोशिका विभाजन की एक विशेषता है? अर्धसूत्री। तो बी रहेगा राइट आंसर, अर्धसूत्री, याद रखेंगे आप लोग। देखिए नेक्स्ट, फलों में कौन सी शर्करा पाई जाती है? जी फ्रेंड्स बताएंगे जल्दी से कि फलों में कौन सी शर्करा पाई जाती है। फलों में पाए जाने वाली शर्करा कौन सी है? फ्रक्टोज है। तो बी रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर। जो इस शर्करा होती है ना फ्रक्टोज, ये सबसे मीठी शर्करा होती है और सबसे ज़्यादा किसमें? सबसे ज़्यादा होती है शहद में। शहद में प्राकृतिक, शहद, शहद में होती है फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा फ्रक्टोज, ठीक है ना। और फ्रेंड्स आपको पता है शहद प्राकृतिक रूप से बहुत मीठा होता है और इसमें फ्रक्टोज शर्करा की मात्रा ज़्यादा होती है और फ्रक्टोज सबसे मीठी शर्करा होती है, ये भी याद रखना आप लोग। देखिए आगे चलेगा कि प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशीय प्रतिक्रिया की खोज किसने की थी? प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशीय प्रतिक्रिया की खोज किसने की थी? हील ने की थी। तो ये रहेगा राइट आंसर हील, याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड के अपचयन के फलस्वरूप बनता है, क्या बनता है बताएंगे। प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड के अपचयन के फलस्वरूप क्या बनता है? ग्लूकोज बनता है। तो फ्रेंड्स सी रहेगा राइट आंसर ग्लूकोज। देखिए नेक्स्ट, मनुष्य में कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं? मनुष्य में कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं? कितनी जोड़ी? दो जोड़ी। तो फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर। मनुष्य में कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां होती हैं? दो जोड़ी होती हैं। कितने? चार होती, चार ग्रंथियां। तो फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर, ये आप लोग यहां से याद रख लेंगे। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? बताएंगे लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, कौन सा टायलिन एंजाइम होता है लार में। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर, लार में पाया जाने वाला एंजाइम टायलिन है। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर। ठीक है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दूध को दही में कौन सा एंजाइम परिवर्तन करता है? दूध को दही में, दूध को दही में कौन सा एंजाइम परिवर्तन करता है? कौन सा करता है? रेनिन करता है। तो बी रहेगा राइट आंसर, यहां पर रेनिन याद रखेंगे आप लोग। ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चलिए क्या है, प्रोटीन किन पदार्थों से बनी होती है? प्रोटीन किन पदार्थों से बनी होती है जी बताएंगे जल्दी से। बिल्कुल फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करने वाला को सभी का धन्यवाद जी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक करेंगे सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे। यहाँ पे देखिए प्रोटीन किन पदार्थों से बनी होती है, किन से बनी होती है? एमिनो अम्ल से बनी होती है। तो डी रहेगा राइट आंसर एमिनो अम्ल, याद रखना आप लोग अच्छे फ्रेंड्स एमिनो अम्ल। ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट, स्टार्च को माल्टोज में बदलने वाला एंजाइम कौन सा है? स्टार्च को माल्टोज में बदलने वाला एंजाइम कौन सा है? कौन है? इन्वर्टेज है। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर इन्वर्टेज, याद रखना आप लोग। स्टार्च को माल्टोज में बदलने वाला एंजाइम है इन्वर्टेज, ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर इन्वर्टेज, याद रखना आप लोग। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट का उपापचय किसके द्वारा होता है? जल्दी से बताएंगे आप लोग कि मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट का जो उपापचय है किसके द्वारा होता है? किसके द्वारा? इंसुलिन के द्वारा होता है। तो फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर इंसुलिन, याद रखना आप लोग। मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट का उपापचय किसके द्वारा होता है? इंसुलिन के द्वारा होता है। बी हो जाएगा राइट आंसर इंसुलिन। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? रेडियो एक्टिविटी की जो खोज है किसने की बताएंगे जल्दी से। रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी हेनरी बेकुरल ने। डी हो जाएगा राइट आंसर हेनरी बेकुरल। अगला क्वेश्चन है, एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात किसने किया था? एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात किया किसने किया बताएंगे जल्दी से। बिल्कुल फ्रेंड्स एंटीसेप्टिक सर्जरी का सूत्रपात किसने किया था? जी हाँ बिल्कुल जोसेफ लिस्टर ने किया था। सी हो जाएगा राइट आंसर जोसेफ लिस्टर। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस जो अभी कंप्लीट हो चुके हैं। फ्रेंड्स अगर कोई डाउट है शेयर कीजिएगा, सभी के डाउट अगली वीडियो में क्लियर किए जाएंगे। जी फ्रेंड्स याद रखना, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे। जो लोग पहली बार यहाँ पे आए हैं जल्दी से आप लोग फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स चलेगा, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।